हेलो भाई, स्वागत है आपका हमारे thepowertechnical channel में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं कि फर्स्ट टाइम टीवी पर set top box कैसे लगाएं। मैं कहने का मतलब है आप किसी भी टीवी पर कोई सा भी set top box कैसे सेटअप करें, आज की इस वीडियो में सिखाने वाले हैं। तो आपके पास चाहे free dish set top box हो या रिचार्ज वाला set top box हो, चाहे आपका कहने का मतलब रिचार्ज वाला set top box tata sky हो, airtel हो या DishTv हो या कोई भी कंपनी का टीवी का set top box हो या सॉलिड का हो या अपना dd free dish का set top box क्यों ना हो, तो उस set top box को आपने सेटअप कैसे करना है अपने टीवी पर, चाहे सीआरटी टीवी हो या किसी भी कंपनी का टीवी हो, तो उस टीवी के साथ में फर्स्ट टाइम सेटअप कैसे करना है, तो वीडियो को ध्यान से सुनना है। सबसे मेन चीज़ है कि आपको वीडियो ध्यान से सुनना है। आप वीडियो ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर पाएंगे और अपने set top box को आप कनेक्ट कर पाएंगे टीवी पर। तो आज की इस वीडियो में अपने टीवी पे मैं आपको set top box कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दो set top box है मेरे पास, एक dd free dish का है और दूसरा है मेरे पास अपना DishTv का set top box. तो दोनों सेट टॉप बॉक्सों को कैसे कनेक्ट करना है आज की इस वीडियो में देख पाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारे पास ये सैमसंग का टीवी है और सैमसंग के टीवी पर जैसे कि आपको हम दिखाएंगे, सबसे पहले हमारे पास जो set top box देख रहे हैं dd free dish का set top box, और इस set top box को हम कनेक्ट करके दिखाएंगे कि आपको टीवी पर कैसे कनेक्ट कर पाएंगे इस अपने set top box को। तो ये set top box मैं कनेक्ट करके दिखाऊंगा पूरा जो टीवी पर, और उसी के साथ ही आपको एक मेरे पास रिचार्ज वाला set top box हैगा। तो रिचार्ज वाला बॉक्स जैसे कि DishTv के कंपनी का है, तो पीछे के जो तरफ जो केबलें हैं वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और टीवी को ऑन करते हैं फटाफट से और इसको कनेक्ट करते हैं। सारी केबल वगैरह आपको इसमें दिखाएंगे कि कनेक्ट सही तरीका क्या है कनेक्ट करने का। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं dd free dish के set top box की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास dd free dish का set top box है ये, और इसमें आपने जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे आगे की तरफ जो बटन वगैरह है इसका तो हमें कोई काम नहीं लेना, लेकिन पीछे जो केबल है कैसे कनेक्ट करनी है, तो सबसे पहले हम इसमें जो कॉर्नर की तरफ हम बात कर लेते हैं। इसमें जो अपना जो आर जी सिक्स केबल वगैरह लगाते हैं, ये वाला केबल, तो ये वाला केबल में जैसे आप इसमें देखेंगे यहाँ पे थोड़ा एल एन वी इन लिखा है और एक एल एन वी आउट लिखा है। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें आउट लिखा हुआ है और इस वाले में इन लिखा हुआ है, एल एन वी इन। तो आपने इन वाले पॉइंट में लगाना है। सबसे पहला पॉइंट आपने इन वाले में लगाना है। ये चीज़ आपने ध्यान से देख लेनी है। और अपने कोई सा भी set top box आपके घर पे हो, किसी भी मॉडल का हो, dd free dish का set top box, तो आपने इन वाले में लगाने लगानी है, ठीक है जी। इन वाला पॉइंट कोने पर होता है 99%, अगर 1% किसी में दिक्कत हो जैसे हो तो यहाँ पे कर देते हैं, लेकिन 99% आपका इस पे रहता है। इस वाले पॉइंट पे नहीं लगाना है आपने, ठीक है जी। ये आउट करने के लिए होता है सिग्नल को। अब यहाँ पर आप देख लेते हैं कि तीन कलर की केबल वगैरह है, येलो, रेड, वाइट। तो किसी किसी छोटे टीवी पे दो केबल लगती है तो दो ही केबल लगाएं, टीवी में भी और बॉक्स में भी सेम, और एक, एक केबल जो है वो खुला आपने छोड़ देना है, ठीक है जी। तो आपने तीन कलर की केबलें कलर बाई कलर लगा देनी है। बाकी आपका पावर की जो लीड है ये वाली, ये पावर की लीड पावर पे लगा देनी है।
सारी केबल कनेक्ट करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे और कहने का मतलब मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये हो गया हमारे पास DishTv का सेटअप बॉक्स। तो DishTv के सेटअप बॉक्स में भी आप इसमें देखिए थोड़ा ध्यान से, ये तो हो गया हमारा ए बी का। किसी किसी में तीन कलर की लीडें होती हैं, तीन लाइनें होती हैं, रेड येलो वाइट, तो तीन कलर की लीडें लगा सकते हैं, उससे कनेक्ट कर सकते हैं। किसी एलईडी पे अगर लगाते हैं तो एचडीएमआई का जैक देख सकते हैं, इसको एचडीएमआई जैक बोलते हैं, ये वाला जैक, यूएसबी जैक नहीं है ये, इसको एचडीएमआई जैक बोलते हैं इस वाले को। और सेम ऐसा ही जैक आपके टीवी पर होगा। और अगर आपके पास ये वाली जो केबल है तो आपने इस वाली केबल से अटैच कर लेना है। केबल अगर मैं आपको इसका साइज बता दूं केबल कैसा होता है, तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं एचडीएमआई केबल कुछ इस तरीके का ये वाला होता है, ठीक है जी, इसको एचडीएमआई केबल बोलते हैं। ये केबल है आपके सेटअप बॉक्स में फिक्स हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है जी। उसके बाद में अपना एक ही पॉइंट होता है ये वाला, ये अपना सेटअप अपने जो ऊपर से डिस्क का तार आता है वो इसमें लगा देना है। अब पावर अडेप्टर का तार लगा देना है। पावर अडेप्टर अलग अलग तरीके के होते हैं, लेकिन जैक एक ही होता है, ऐसा नहीं दो जैक हो, तो अपने इस तरीके से अपना सेटअप कर लेना है। ये हो गया हमारा रिचार्ज वाला सेटअप बॉक्स। चाहे आपका कोई भी कंपनी का सेटअप बॉक्स हो रिचार्ज का, तो आपने एचडीएमआई से कनेक्ट करना है। एलईडी है आपके पास तो, लेकिन नॉर्मल टीवी है तो आपने तीन कलर की लीड से कनेक्ट करना है, जो कि आपने dd free dish का सेटअप बॉक्स देखा था, ठीक है जी। ये सभी हो गया। अब आपको टीवी के पीछे की तरफ दिखाते हैं। ये हो गया हमारा टीवी, लेकिन ये थोड़ा हमारा रोटेड हो जाता है, ये देख रहे हैं रोटेड हो गया। अब इसके पीछे की तरफ मैं आपको इसमें दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ केबलें मैंने लगा रखी हैं, ये थोड़ा और बाहर हो जाएगा, ये हो गया, ठीक है जी। यहाँ पर जो लीडें वगैरह हैं वो यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये वाला यहाँ पॉइंट मैं निकालूंगा तो यहाँ पे येलो और ग्रीन आ रहा है, लेकिन मेरे टीवी में इसमें कुछ एक ही पॉइंट दिया हुआ है। कई टीवियों में कई सारे पॉइंट दे रखे होते हैं, जैसे यहाँ पे देंगे एक ए बी वन का यहाँ हो गया, ए बी टू का जैसे नीचे की तरफ हो गया, ऐसे जगह जगह होते हैं। लेकिन उसमें जो कलर बाई कलर होते हैं वो सेम ही होते हैं, येलो रेड वाइट। तो आपने ये चीज़ आपने लगा लेनी है। ये हो गया हमारा कलर बाई कलर लगा लेनी है। और यहाँ पर भी आपको एक चीज़ देखनी है, यहाँ पर आप अगर इसमें देखेंगे, यहाँ पर जैसे लेफ्ट राइट लिखा हुआ है यहाँ पे, इसमें इसका मैं अगर इसका एक केबल ये निकाल दूँ, ये निकल गया H D M I cable, जो कि मैंने आपको बताया था सेट टॉप बॉक्स में भी ऐसे ही होता है। और ऐसे ही यहाँ पर आप देखे होंगे, इसको पढ़ेंगे तो ये मैंने साफ कर दिया, ऑडियो भी लिखा हुआ इस पर, यहाँ पे ये वाला, ये ऑडियो भी लिखा हुआ है यहाँ पे, ये चीज़, ठीक है जी। तो यहाँ पर ऐसे कलर बाई कलर केबल लगा लेनी है। ये हो गया हमारे सेट टॉप बॉक्स की केबल है, ये वाली नॉर्मल जो टीवी की सेट टॉप बॉक्स की जो केबल होती है वो केबल होगी। और H D M I cable हमारे यहाँ पर होगी, तो H D M I cable आपने ये वाली लगा, लगा लेनी है, ये होगी H D M I cable, ठीक है जी।
ये चीज़ यहाँ पर आपने इसको सेटअप कर लेना है थोड़ा तरीके से। ऐसे ये जैक बड़े आसानी से लग जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं करते। ये देखो लग गया, ठीक है जी। ऐसे दूसरी साइड आपने जो करना है वो अपने कर सकते हैं। और यहाँ पर जैसे सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है, बस यही चीज़ आपने करनी है। टीवी के पीछे जो कलर बाई कलर की लीडें सही लगा लेनी है, कलर ठीक से देख करके, जैसे मैंने इसमें दिखाया था आपको, ये कलर बाई कलर ठीक से लगा देनी है। अगर तीन लीड से चलाना चाहते हैं तो, अगर तीन लीड से नहीं चलाना चाहते आप, only for H D M I cable से चलाना चाहते हैं तो H D M I cable लगाएं और अपना नॉर्मली ये वाला केबल लगाएं जो आप इसमें देख रहे हैं, तो इस केबल से भी आप इसमें आसानी से चला सकते हैं। तो अब इसको हम कनेक्ट कर देते हैं फटाफट से अपने टीवी पर। यहाँ पर हमने एक तो हमारा एच डी एम आई से ये वाला जो कनेक्ट हो रखा है और दूसरे हमारे पास जो लीडें हैं वो लीडों से हम इसे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है जी। तो ये लीडें हो गई और एक हमारी एक ये वाली भी केबल है जो कि ऑक्स केबल होती है, एक तरफ तीन निकलती है और एक तरफ एक निकलती है, जैसे कि आप इसमें देखेंगे एक तरफ एक है एक तरफ तीन है। तो ये होता है हमारे सेट टॉप बॉक्स में, जो किस वाले कौन से सेट टॉप बॉक्स में लगता है, हमारे DishTv के सेट top box में। इसमें आप देख रहे हैं तीन केबल नहीं है, तो इसमें एक ऑक्स केबल इधर लगेगी। यहाँ पर जो ऑक्स केबल देख रहे हैं A B out, A B बोलते हैं इसको, तो ए बी वाला केबल का जो है वो ये लगेगा। बाकी तीन कलर की जो लीडें हैं वो आपके नॉर्मल टीवी पर लग जाती हैं, ठीक है जी। तो इसको फटाफट से मैं सेटअप करता हूँ और आपके सामने इसमें दिखाता हूँ कि इसको कैसे आगे सेटअप करने के बाद में चलता है या नहीं चलता है, ठीक है जी। दोस्तों हमने कर दिया एक कनेक्ट और यहाँ पर आप देख रहे हैं जो H D M I cable से मैंने इसे कनेक्ट किया है, हमारा एक पावर एडाप्टर लग गया, हमारे जो ऊपर से जो केबल आता है डिश वाला वो लग गया, ये हमारे टीवी में H D M I cable लग गई। क्योंकि हम लगाने वाले हैं अपने एल ई डी पर, तो हमने ए वी केबल नहीं लगाया जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको। हमने यहाँ पे पावर ऑन करने के लिए ऊपर बटन दिया हुआ है, या अपने सेट टॉप बॉक्स के रिमोट से भी आप इसे ऑन कर सकते हैं। तो इसको तो हम ऑन करके यहाँ रख लेते हैं। अब क्या होता है, हमारे टीवी पे मेन सेटिंग का काम आता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं no signal आई या कुछ भी ऐसा एरर आता है, तब आपने क्या करना है, एक तो टीवी में बटन वगैरह होते हैं कहीं पे, जैसे कि यहाँ पे मैंने बटन दबाया, कोई एक बटन है, इसको मैं एक बार दबाता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक ऐसा एरर आता है, एरो बना होता है, आपके टीवी के रिमोट में भी ऐसा होगा। अगर ऐसा एरो नहीं है तो ए बी का बटन लिखा होगा, ए बी या सोर्स। ये चीज़ आपने ध्यान से सुन लेना है, मैं आपको दोबारा से रिपीट कर लेता हूँ। ये बहुत ज़्यादा नोटिस करते हैं, मतलब कि लोग भूल जाते हैं, उनको पता नहीं होता है कि टीवी के रिमोट में कौन सा बटन दबाना है। तो टीवी के रिमोट में आपने एवी का बटन दबाना है या एचडीएमआई का बटन दबाना है या सोर्स का बटन दबाना है, तीन चार तरीके से उसको बोला जाता है। और एक या तो बटन पे लिखा ना हो तो ऐसा एरो होता बना हुआ, ठीक है। किसी किसी का स्मार्ट टीवी होता है तो वहां पे भी ऐसा एरो बना हुआ दिख, दिख जाएगा आपको स्मार्ट टीवी पे, ठीक है जी। तो आपने इसको एचडीएमआई पे करना है। ये आ रहा है हमारा एवी पे, एवी आ रहा है लिखा हुआ है, इसलिए हमारा ये नहीं चल रहा क्योंकि हमने लगाया एचडीएमआई। तो एचडीएमआई पे एक बार करना होगा। तो हमने जो हमारे पास जो रिमोट है, DishTv का रिमोट है, सैमसंग पे वर्क करता है, तो हमने इस पर ओके कर देना है।
अब यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने इसे ओके कर दिया। अब ये हमारा सेट टॉप बॉक्स का यहाँ पे एरो आ चुका है कि हमारा set top box कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे बैलेंस का बता रहा है। अगर ऐसा आप कोई भी कंपनी का set top box लगाते हैं उसमें ऐसा कुछ आ जाता है तो आपका हंड्रेड परसेंट आपका set top box टीवी से कनेक्ट हो चुका है। जैसे कि मैं अभी DishTv पे बता रहा हूँ तो इसमें रिचार्ज का मांग रहा है। अगर आपके set top box में रिचार्ज है तो कंपनी में फ़ोन करके इसको रिफ्रेश कराएंगे, आपका set top box जो है वो वर्क करने लगेगा, चलने लगेगा। वहीं अगर आपका tata sky, airtel या और भी कंपनी का आपका जैसे आएगा तो उसमें अगर बैलेंस का कुछ लिखा आता है तो आपका अगर आपको लगता है कि आपने रिचार्ज कर रखा है, चल नहीं रहा है, तब आपने कंपनी में फ़ोन करना है, सिर्फ और सिर्फ रिफ्रेश करवाना होता है, कुछ नहीं कराना है, रिफ्रेश करवाना है, ठीक है जी। कोई भी कंपनी का dth, tata sky हो, कोई भी हो, airtel हो, रिफ्रेश कराएंगे चल जाएगा। ऐसा कुछ एरर आता है, ऐसा नहीं आएगा, मतलब उसका रिचार्ज के लिए आएगा, रिचार्ज करवाएं तब, ठीक है जी। अगर वो सिग्नल के लिए बोलता है कि सिग्नल नहीं आ रहा है तो अपना जो सिग्नल के लिए एक बार और ध्यान से देख लेना, ये जो केबल है ये दोबारा जैसे टाइट हो जानी चाहिए, ये नट खुल जाता है, दोबारा टाइट हो जाता है, ये दबाने से नहीं लगता है, नट होता है ये वाला, ये देख रहे हो अंगूठा मैं दिखा रहा हूँ आपसे, ये नट होता है, खुल जाता है और लग जाता है, ठीक है जी। तो इस तरीके से आपने देख लेना है। अगर सारा कुछ कनेक्ट हो जाता है फिर भी नहीं चला तो आपने कंप्लेंट कर देनी है कि आपका set top box तो जो है वो चल चुका है। अगर आपकी डिश खराब होगी तब नहीं चलेगा, डिश ठीक होगी, सिग्नल ठीक होगा तो चल जाएगा, ठीक है जी। अगला set top box हम आपको दिखाते हैं इसमें dd free dish का कनेक्ट करके। तो ऐसा आप कनेक्ट करते हैं हम dd free dish का set top box पे, वो कैसे कनेक्ट करना है, जैसे कि केबल वगैरह जैसे मैंने आपको बताई थी वही केबल इसमें भी कनेक्ट करनी है। तो फटाफट से इसको भी कनेक्ट करके आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है जी। तो गाइस ये भी आप देख रहे हैं, ये भी मैंने कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये अपना जो मैंने कॉर्नर पे बताया था इस पे मैंने लगा दिया और वो तीन कलर की लीडें हैं वो भी लग चुकी हैं। बस पावर अडोप्टर लगाना रह गया। पावर अडोप्टर का मतलब पावर जो केबल होती है वो पावर केबल मैं इसमें लगा देता हूँ और उसके बाद में set top box जो है हमारा ऑन हो जाएगा, ठीक है जी। इसको फटाफट से ऑन करते हैं, उसके बाद में आपको दिखाते हैं कि set top box चलता है या नहीं चलता है। दोस्तों ये set top box हमारा ऑन हो चुका है और यहाँ पर दिखा रहा है 54 चैनल नंबर, और लेकिन यहाँ पर जो हमने DishTv का लगाया हुआ था तो DishTv का अभी आ रहा है क्योंकि यहाँ पर DishTv का भी लगा हुआ है, लेकिन अभी हमने कनेक्ट किया है डिश वो अपना free dish का set top box जो कि मैंने केबल वगैरह आपको दिखाया था, तीन कलर की केबल से अटैच हो रखा है। लेकिन अब यहाँ पर भी हमने क्या करना पड़ेगा, हमें यू आई इसका वो चेंज करना होगा कि हमें ए बी पे लगाना होगा इसको। ए बी पे चलते हैं, तीन कलर की लीड वीडियो और ए बी बोलते हैं, यहाँ पर इसको दबाते हैं दोबारा से और अपने टीवी के रिमोट में आपने दबाना है। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं ए बी पे आते ही ये चल चुका है। तो यहाँ पर इस set top box को कुछ चलाने का तरीका ये है कि आपने डायरेक्टली अपने यहाँ से ऐसे कनेक्ट करना है और आपका ये जो है set top box पे चैनल चलने लगेंगे। बाकी अगर चैनल नहीं चलते तो उसकी सेटिंग क्या है वो भी आप इसमें वीडियो में देख करके जाइए। तो गाइस अगर आपका set top box कनेक्ट हो जाता है और आपकी टीवी स्क्रीन पे ऐसे no tv program आता है या no signal का एरर आता है तो उस कंडीशन में आपको इसको ठीक कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर आपके DD free dish पे ऐसा कुछ लिखा आता है, ब्लैंक स्क्रीन होती है, तो सबसे पहले आपने ये वाली जो व्हाइट वाली केबल है ये आपने चेक कर लेनी है कि ये ठीक से लगे नहीं लगे। ये नट टाइट होता है, इसको टाइट कर लेना आपने ठीक से।
तो ये सब टाइट करने के बाद में आपकी जो ब्लैक स्क्रीन आ रही है तो उसमें कुछ सेटिंग्स मैं आपको बता रहा हूँ, सेटिंग्स आपने ध्यान से देख लेनी है। इसमें आप देखेंगे मेन्यू का बटन है, तो मेन्यू बटन आपने दबा देना set top box की तरफ, और यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरीके से इसकी जो सेटिंग है वो आ जाती है। और इस सेटिंग में आपने फिर क्या करना है, आपने एडिट प्रोग्राम पे जाना है। वैसे एडिट प्रोग्राम प्रोग्राम पे जाएं या प्रोग्राम सेटअप पे जाएं या अपने सिस्टम सेटअप पे जाएं, तो सिस्टम सेटअप पे सबसे पहले हम जाते हैं। बारी बारी करके मैं इसमें बताने वाला हूँ कि सिस्टम सेटअप पे जाने के बाद में आपने क्या करना है, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट पे ला करके इसमें ओके कर देना है। यहाँ पर ओके हो गया। डिफ़ॉल्ट में ये हो गया कि आपकी जो सेटिंग्स हैं वो हमारी जैसी थी वैसी सेटिंग्स हो चुकी हैं। इसमें no signal आ रहा है। अभी यहाँ पे देखेंगे ये हटने के बाद में no signal आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, आपने मेन्यू बटन दबाना है दोबारा से, मेन्यू बटन दबाएंगे, फिर एडिट प्रोग्राम पे आएंगे, एडिट प्रोग्राम पे आपने ओके करना है। एडिट प्रोग्राम पे ओके करने के बाद में ये यहाँ पे ऑल डिलीट प्रोग्राम पे आपने यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करेंगे, फिर यहाँ पे राइट में ला करके इसको भी ओके करना पड़ेगा, तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। यहाँ पर अभी ऑल डिलीट प्रोग्राम हो चुका है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे मेन्यू का बटन दबाना है। मेन्यू बटन दबाने के बाद में प्रोग्राम सेटअप पे जाना है। प्रोग्राम सेटअप पे जाएंगे, ओके करेंगे, और यहाँ पर ओके करने के बाद में कुछ इस तरीके से इसका आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑटो स्कैन आएगा, ऑटो स्कैन पे आपने ओके कर देना है। और यहाँ पे कोई भी चीज़ चेंज नहीं करनी, बहुत सारे लोग चेंज करने के लिए बोलते हैं, आपने चेंज नहीं करना है, यहाँ पे सिंपली ओके कर देना है। अब यहाँ पर वेट करना है। अगर आपके टीवी पर सिग्नल आ रहा होगा, आपके set top box में सिग्नल आ रहा होगा, किसी टेक्निकल एरर की वजह से, कोई बटन गलत बटन दबने की वजह से अगर ऐसा कुछ एरर आता है, तो ये सारा कुछ करने के बाद में आपकी set top box की सेटिंग सभी ठीक हो जाएंगी। और अगर सिग्नल आ रहा होगा तो सिग्नल भी रिसीव हो जाएंगे आपके set top box में। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये डाउनलोडिंग हो रही है, ये डाउनलोडिंग कंप्लीट होएगी तभी आपके चैनल्स पे शो होंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं thirty eight forty one percent यहाँ पर डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन चैनल्स अभी भी नहीं आया। लेकिन चैनल्स अगर set top box पे सिग्नल आ रहे होंगे तभी आपके चैनल सर्च होंगे, वो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। सिक्सटी परसेंट हो गया, अभी तक चैनल कोई नहीं आया, लेकिन मेरे set top box पे हंड्रेड परसेंट सिग्नल आ रहे हैं तो चैनल्स तो आएंगे आएंगे। ठीक है जी। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये चैनल सर्च हो, हो, होने लगे हैं और ऐसे चैनल जितने भी होंगे वो आ जाएंगे। और चैनल्स जब भी आते हैं आपके set top box पे सिग्नल प्रॉपर आने चाहिए, तो सिग्नल प्रॉपर आ रहे हैं और प्रॉपर आने की वजह से जो भी चैनल्स आते हैं DD Free Dish पे, वो ऑलमोस्ट सभी चैनल्स आपको इस पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि देख रहे हैं 94 चैनल आ चुके हैं टोटल 94, और यहाँ पर देख रहे हैं 40 चैनल्स। किसी के चैनल्स कम आते हैं तो एक बार वो जरूर चेक कर लें कि आप free dish पे रेडियो के चैनल तो आप नहीं देख रहे हैं। यहाँ पर देख रहे हैं ये चैनल्स आ चुके हैं और यहाँ पे ओके करके मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे ऑलमोस्ट बहुत सारे चैनल्स आ चुके हैं। यहाँ पे मैं आवाज़ थोड़ी कम कर देता हूँ इसकी। यहाँ पर ये सभी चैनल्स चल चुके हैं। तो इस तरीके से आप अपना जो टीवी है वो चला सकते हैं। तो कैसे वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक में, तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.